कर दिए नेक्स्ट हम क्या बोल रहे हैं का सि हमने क्या गया box X मेरा आट नहे बेरो ध्योड इपयु estande लिए नए बच्छए जोइन होए है vind ओडरिवनय थ्योगें क्यों थीक्जशन एव दिए चींग कर दिए तर्लव अयम्कछी जर्किर मादमनेश्ञ बनादिया तर्लौ सपल दिए जब मैंने कर दिए होगा सबको मेरी आवास क्लियर आ रही है दूसरा अगर six to infinity लेकर लास्ट है माइनस infinity से zero क्यों होगा तो पूछ वोगा आपको ऐसा क्यों लगता है क्यों नहीं होगा माइनस infinity से माइनस one का box को minus one तो देगा ही देगा माइनस one से zero के बीच में जो number जा उनका box भी minus one होता है तो यह जब close bracket है तो इसकी वजह से यहां पर zero तक हम चले गाए कभी भी आपको डाउट होके ऐसा नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा आपको माइन को strike करना जी कोई बीचिए विश्चिं वाला ना ना नेग्स 60th इंफिटी अगर बाक्स की वैल्यू है तो भाई यह तो सिदा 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 इसक्स निद्टी अ जो में भी बीचिए नीच में इसको नेग्षू एल्प विद्टीमें लिट्ट बीचिए लिगा लिग लिखा ने निच वस्चिए संग् 2 box x का square minus of box x minus of 3 less than or equal to 0. इसको simplify करेंगे. फटाफटाफट मुझे चाट बोक्स में अंसर देतू इसका क्या रहा है. कर दो कि अंसर देतू कि अंसर देतू कि अंसर देतू करेंडे. क्या रहा है अंसर आगए सबके? सेम उपर वालना टाइप का प्षिचन है सेम उपर डाइप है अब्दुल्ला, scroll up. विल्दें दी लिफलो, बिटा. माइनस 1 से 1, माइनस 2 से 1, 0 से 2. ठीक है, ठीक है. लेट सी कैसे करिंगे इस question को, लेट सिवाट्राइ. Box X हमने किया कर लिया, Box X को हमने ले लिया है, 2T square, minus of t, minus of 3, less than or equal to 0. फाकराइस क्या हो जाएगा, 2T square, minus of 3T, plus 2T minus 3, less than or equal to 0. T taken out common, 2T minus of 3, plus 1, 2T minus of 3, less than or equal to 0. तो T plus 1, into 2T minus of 3, less than or equal to 0. यहां से minus 1 आगे, T के वाल्यू और 3 by 2 आगे. So T belongs to, minus 1 से 3 by 2. Is it clear? T के आई, आपका box X है. Box X की value, minus 1 से 3 by 2 चलेगी. ऐखिए ना? माइनस 1 कहां से कहां तक आगेगा box का value? माइनस 1 कहां सकता है box का value? जब इन्पुट में, देखो, minus 1.5 भी आपने आगे डालाना, तो उसका box सीधा-सीधा minus 2 हो जाएगा. आना? तो X का value क्या जाएगा? minus 1. इन्पुट में हो सकता है. और 3 by 2 box मतलब क्या है? box 1 ही हो सकता है, जादा से जादा. 3 by 2 थोड़ी नहों सकता है. तो box X का value integers होता है. तो या तो box X minus 1 होगा, या 0 होगा, या 1 होगा. box X का value 1 का भोगा, जब इन्पुट में आप 2 तक डाल दो, 2 open तक. तो या आपका अंसर हो जाएगा, note करने इसको आप. तो भी नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि 2 दाला तो box सीधा 2 देगा आपको. तो तो से छोटी values आप डाल सकते हैं, is it clear? तरही है? आँ सर्थ. चलिए, next question की तरफ. let's move with next question now. देखो, ABC are three real numbers. ABC are three real numbers. ABC are three real numbers. P का जो value है, वो box of A plus B plus C है. and Q का जो value है, वो box of A plus box of B plus box of C है. P का value box of A plus B plus C है. Q का value box of A plus box of B plus box of C है. तो P minus Q का maximum value क्या होगा आपको ये बताना है. options आपकी screen के सामने हैं, 0, minus 1, 2 और 3. चले, let's see this answer क्या होगा. प्टाफोट, प्टाफोट, प्टाफोट. मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगोंने answer दिया. एक के ना? बहुत अच्छा लग रहा है कि आपके वें सब बच्चे कर रहे हैं, इसे से काम. इसे प्टाफोट, प्टाफोट. झाल तरह पूर रहा है इसका उन्हें तो आखा रहा है विल्कुल आँसर है विसदर प्रेक्ट आंसर रिखेंगे देखते हैं लेट्सट्राइब कैसे करेंगे स्कूर्षिन को कैसे का साहिल आपने लिए इसको फंडमेंटली कैसी दिया जाएगा विद लॉचिक एकको मैं मान सकता हूं अबाष एक इटो प्लस आ एफ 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 एक को बदिक है लेक्ट अपरोच्छ है यह हम mostly questions में उसकरते हैं जहां पर box x involved होता है तो P को आप क्या लिख सकते है सर फिर F1 को 0.9999 मतलब हाइस वेल्यू लेकर सॉल कर सकते है तो कर सकते हैं तो आजाएगा उसकर वो भी मैं बता रहा हूं कैसे होगा देखो P आपका क्या हो गया I1 प्लस F1 I2 प्लस F2 I3 प्लस F3 तो मैंने आपको एक चीज बता ही है जो इंटीजर वो डिरेक्ली बॉक्स के बाहर आ जाते है तो आएगा I1 प्लस I2 प्लस I3 प्लस box of F1 प्लस F2 प्लस F3 अब क्यू अगर आप देखोगे तो क्यू यहां पर क्या है box A plus box B plus box C box of A क्या होगा I1 होगा box of B क्या होगा I2 होगा box of C क्या होगा I3 होगा यहां तक सबको clear है किसी कोई डाउट है तो प्लीज लेट मी लो अब मुझे क्या करना है P-Q माक्सिम निकालना है तो P-Q पहले निकाल लेता हूँ तो अगर दोनों का मैं डिफरेंस करता हूँ तो मेरे पास बच्चेगा box of F1 plus F2 plus F3 ना यू विल अप्रिशियेट के 0 से F1 की वाल्यू 1 के बीच में है यहां सेम 0 से F2 की वाल्यू 1 के बीच में है सर वो Q is equal to I1 plus I2 plus I3 कैसे लेखा हूँ यह लेखो नो box of A क्यों होगा I1 होगा box of B क्यों होगा I2? box of C? नो एक एक में बाल्यू 1 प्लस F1 का आप अटीजर पाट नू इए ना अब मैने क्या करा है इनको एड कर्गिया सब्होचों 0 से F1 plus F2 plus F3 का वाल्यू कितना हो गया पेच में 3 के बीच में है एक्वालिटी होल्ड नहीं करी थरी के लिए द्यान रखना तो तीनों का जो सम है इसका जो आंसर है वो 0 से 3 के बीच में है अब इसकी maximum value मतलब क्या इसकी maximum value चीए अब maximum value इसकी 0 से 3 के बीच में क्या सकती है box की obviously 2 आ सकती है ना अपना question solve हो किया चले next question की तरह एक और type of question रे लेते हैं जो उसुली examination में आदा है रोट कर लेंगे सको सारे के सारे बच्चे y is equal to 2 box x plus 3 और दूसरे में आदा हैगा y is equal to 3 times box of x minus 2 plus 5 find the value of find the value of take second order चली तो आपको क्या निकालना है value of box of x plus y आपको निकालना है ठीके ना आपको box of x plus y नहुनना है इसके आपको दो आपको बॉक्स पसवाई नहुनना है इसको झाल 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 हसी कैसे करेंगे इस वेशिन को हसी वेशिन तो बिल्कुल आज इस ही लिखी हुई है कोई प्रोब्लेम निये इस को मैं क्या लिख सता हूँ य इसको मैं क्या लिख सता हूँ आपको बता है न प्रॉपर्टी इंटीजर ओफ इस इंटीजर ओफ इस प्रोफ प्लस टू विल भी लिख सता हूँ यहांसे मुझे मुझे क्या मिल गया X plus Y क्या हो जाएगा box of X is 4 plus F plus 11 15 plus some fraction part answer क्या जाएगा 15 is it clear next question 15 is the correct answer let's go with one more question of this time the question is find the domain find the domain of the given function find the domain of f of X where f of X is equals to 1 upon box of mod X minus 1 except you you झाल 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 यह लिखा है 1 upon box of mod x minus 1 plus box of mod of 7 minus x minus 6 where जो यह box लिखा है वो GIF है एक सीज एक्जाम में आप ध्यान रखना जहां पर ऐसा box है वो मतलब इसका आपको डोमेन बताना है इसका आपको डोमेन बताना है झाल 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 झान झाल जाली, बहुत अच्छा क्वेशे नहीं. विसक्षिन युजली डिकेंगे आपको. झाल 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 आर माइनस वन टू सेवन थोड़ा और देखने की जरूरत है यह को वन पॉंट फैफ क्या में डाल सकता हूं आपने वन टू सेवन पूरा निकाल दिया है चेक करो वन पॉंट फैफ का मॉड पॉंट फैफ का मॉड पॉंट फैफ अ यह ना इस करेंगे सबसे करेंगे obvious आप्रोच हम कॉर्टिंड में लगाने वाले है इस क्किन परोच लिए कि हमें देखना है मॉड की डिफिनिशन पहले खोल लिए सबसे पहला को पर आपको करना है जिस की देफिनिशन खोल लिये तो 7-x ही खुलेगी as it is for 7-x greater than 0 and it will open as x-7 for 7-x less than 0 तो अगर x की वाल्यू साथ से बड़ी है तो माइनस के साथ खुलेगा अगर x की वाल्यू साथ से चोटी है तो as it is खुलेगा am I clear next यह खुलेगा x की वाल्यू 1 से बड़ी के लिए x-1 1-x x की वाल्यू 1 से चोटी के लिए तो अब function क्या बन जाएगा पहले तो function को analysis करेंगे हर interval में तो एक तो 1 पे analysis होगा seven penalises होगा अब one से पहले के लिए अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास function क्या खुला one upon one upon यहाँ पर क्या खुलेगा one से पहले पहले यह definition है और seven से पहले यह definition है तो यह खुलेगा box of 1-x 1 upon 1 upon अब 1 से 7 के बीच में कर रहे हो 1 से पहले पहले क्या कुलता है box of 1-x sorry 1 के बाद क्या कुलेगा box of x-1 next 7 के बाद is same as 1 के बाद box of x-1 plus अब 7-x अब कुलेगा जब 7 से छोटा होगा box of 7-x 7 से पहले पहले box of 7-x box of x-7 is it clear next और क्या बोल रहा है वो next चीज वो यह बोलना जा रहा है minus 6 लगा देंगे पीछे minus 6 लगा देंगे minus 6 लगा देंगे अभी हमने definition खोल दिया so this is the definition which we are supposed to follow okay पहले definitions के हिसाब से हर interval में function खुई है अब इसको थोड़ा समझा जा सकता है अब इसको further समर्जने के लिए हम क्या करेंगे हम box की properties लगा देंगे तो पहले case में क्या हो जाएगा यहाँ पे मैं इसको understand कर रहा हूँ यह बन जाएगा 1 upon 1 plus minus box x plus 7 plus minus box x minus 6 एक एक को मैं ले रहा हूँ अभी ठीक है ना 1 upon 8 minus 6 कितना अदेगा 2 plus 2 box of minus 6 अब यह function हो गया मतलब denominator मेरा 0 नहीं होना चाहिए अब denominator मेरा 0 नहीं होना चाहिए का मतलब क्या है 2 plus 2 box of minus x should never be equal to 0 which implies box of x should never be equal to minus of 1 sorry negative का sign अंदर है अना भई minus of box x कभी minus 1 नहीं होना चाहिए मतलब अगर मैं हाँ से यह चीज़ बोलू तो मैं बोल सकता हूँ minus x का जो value है वो कभी भी क्या नहीं होना चाहिए minus 1 का बाता है box के value box का value minus 1 हमारा जब भी हम input में डालेंगे minus 1 से 0 is it clear तो जब भी minus 1 से 0 में input में डालूँगा minus 1 पे चलेगा 0 नहीं चलेगा तो यहां से क्या पता चला x का value should belong from 0 to 1 closed should not belong यह सब को clear है नहीं है मुझे यह बता दीजिए आप is it clear to everyone sir उपर scroll करो देख लो जब यह हर real numbers चलेगा सिर्फ क्या नहीं चलेगा 0 से 1 नहीं चलेगा तर यह number line वाला समझ नहीं रहा है इसको दिक्कत कहा है वन पर इसको कहा है इसको कहा है 7 पर 7 से पहले 7 से बाद वाली definition लिखी इसकी 1 से पहले और 1 से बाद वाली definition लिखी और किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो फटा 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 तो यह हमने वन के लिए किया अब इसकी बाद वाली के लिए मैं कर लेता हूं तो लेट में पूट आ दिमार्केशन तो इस विल बिकम वन अपॉन एक्स माइनस वन प्लस सेवन प्लस बोक्स ओफ माइनस एक्स माइनस एक्स माइनस एक्स बचेगा अब मुझे इक चीज़ बताओ बॉक्स ओफ एक्स प्लस बॉक्स ओफ माइनस एक्स क्या नहीं होना चाहिए जीरो नहीं होना चाहिए यह अच्छली जीरो का होता है यह बॉक्स ओफ एक्स प्लस बॉक्स ओफ माइनस एक्स आपको क्या-क्या अंसर देता है या तो यह माइनस वन देगा या तो यह जीरो जिरो कहां देता है जब भी इंटीजर वाल्य आप सब्स्टिटूट करते हैं और बाकी हर केसे में माइनस पन देता है तो एक्स की वाल्यू क्या नहीं चलेगी इंटीजर नहीं चलेगी इस रीजिन के अंदर एक्स शुड नाट बी इक्वल टू इंटीजर सेकेंड केस भी कर लिया अब थर्ड केस को अंडिस्टैंड करते हैं एक्या लिखा हुआ है वन अपॉन बॉक्स एक्स माइन समझाया इंटीजर क्या हुआ यह नहीं समझाया इंटीजर वाला मिया अरे यह प्रोपर्टी लिखवाई है ना तुम नोट डाउन करो ना सब चीजा भीया यह जालीक हाया भॉक्स ऑफ एक्स से उपर वाली प्रॉपर दिशन यह देखो ना तुम नोटी तुम लिखी हुए है ना एक चीज आपको इनची एकम बॉक्स एग्स ईड़िट बॉक्स निस एक्स जीरो या माइनस 1 होगा जिरो कब होगा आप आप पिर नहीं होना चीए जे जले आगे सब तक अधिर ऐसे केसे काम चलेगा जा इकी चप्टर के अंदर बूल जाते हो चिजे अभी तो याद रखना है अपको फूरा साल याद रखना है इसको माइनस 7 माइनस 6 तो 1 अपन 2 box of x minus 14 हो गया मतलब यह कभी 0 नहीं होना चाहिए इसका मतलब क्या है 2 box x minus 14 should not be equal to 02 box of x should not be equal to seven box x einmal सांब्सें अट के बीच नहीं होनी चाहिए अब यह सारी चीज नहीं होने चाहिए तसरी चीज़्या था और सूरी निकाल दो यह उनीत क्या क्या हूने चिछनि satisfy जी ए invincible amendment 99 अट найти मतलब 0 से 1, 0 तक चलेगा, यहाँ से 0 तक चलेगा, 0 से 1 नहीं होना चाहिए, फिर क्या क्या नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, तो 1 नहीं चलेगा, वो पहले निकाल दिया था, 2 नहीं चलेगा, 3 नहीं चलेगा, 4 नहीं चलेगा, 5 नहीं चलेगा, 6 नहीं चलेगा, 7 भी नहीं करता हूं तो 8 चल जाएगा यहां रखना 8 अपका चल जाएगा 8 ओपन है 8 चल जाएगा तो यह वाली वैल्यू सारी चल जाएगे तो मैं यहां से अपना final answer क्या बता सकता हूं what will be my final answer minus infinity से 0 चलेगा हाँ चलेगा माइनस infinity से 0 चलेगा अब यहां पर है ना थोड़ी problem हो जाएगी union अगर मैं लिखता हूं देगा 1 से 8 तक union में क्या क्या चल जाएगा 1 नहीं चलेगा 1 से 8 में सब कुछ चल जाएगा except क्या नहीं चलेगा बताओ भई 1 से हम चलना शुरू की 8 तक तो 8 आजाएगा 1 नहीं आएगा और क्या-क्या नहीं आएगा 2,3,4,5,6,7 नहीं आएगा तो elemental 2,3,4,5,6,7 को आप निकाल दे इस इक लिया इसको नोट डाउन कर लिए आप सर मतलब वो integer का पिर क्या रोल रोल का वंस integer का एक डाउन क्या बन दे इस नोट बिन उन टी लिए उसका तो निकाल लिया ना 12345678, तो पूरी नम्भर लायसं निकलें 5 ग्पेश्ब天 झाल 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 पुचन पुचन तो जो के लिए तुम्हें 10 मिर्स बादी जोइन कर दो, ठीक है, तुम्हें 10 मिर्स बादी जोइन कर दो, ठीक है?